तो South Africa और New Zealand women's team के बीच में दूसरा one day match जो की आपको 28 September को दो फर में एक वज़े से होने वाला है और ये match City Oval के ground पर होगा जहां पर अभी तक एक भी international one day match खेले नहीं गये ना ही man team के ना ही women's team के यहां के पिछके बारे में बात करेंगे चुकि यहां पर काफी सारे local matches अभी ताफी down रहेगा और दिन के time पर यहां का जो temperature होने वाला है वो लगभग 15 degree के आसपास का जा सकता है लेकिन जैसे जैसे खेल आगे बढ़ेगा temperature down होगा उसके लाबा humidity भी लगभग 90 के आसपास का देखने को मिलेगा ऐसे में इस match में भी fast baller का बोल वाला रहने वाला है पह मैच 2023 और 22 में खिले गए तो उन 10 मैचों में टोटल 84 बिकेट फास्ट बॉलर ने लिए हैं और इस पिनर्स ने टोटल 47 बिकेट यहां पर निकाले परसेंटेज में अगर देखो तो लगभग 65 परसेंट फास्ट बॉलर और 35-36 परसेंट के आसपास बिकेट इस पिनर्स के खाते में जा रहे हैं मतलब स्पिनर्स को थोड़ा का लेकिन मौसम के हिसाब से पिछका कंडिसंस भी चेंज होता है तो इस समय फिलाल के लिए बारिस होने के काफी ज्यादा चांसेस रहेंगे तो ऐसे में यहां पर वैसे बारिस हुई भी है तो ओबर कास्ट कंडिसंस के वजह से भी शुरुआती कुछ ओवर्स के पाउर प्ले में बिकेट लगातार गिलेंगे गिरेंगे वो साउथ एपरिका पहले बल्लेवाजी करें या फिर निव जी लैंड की टिम पहले बल्लेवाजी करती है अब आगे बढ़ने के तो बात करते हैं दोनों टीमों के ओब बांगलादेस वोमेंस के खिलाब बाकी के तीन मैचों में इसे हार का सामना करना पड़ा है उसके अलावा दोनों टीमों का जो ओबर आल ये स्कौाड है दोनों टीमों की वो स्कौाड आप यहाँ पर चिक कर सकते हैं वैसे स्कौाड में एक एक नाम आप पर पर सकते हैं फ बहुत जबर्दस फॉर्म में चल रही है वैसे बल्लेबाजी और गेंदबाजी ये दोनों कर रही है इस समय और पिछले 10 मैचों में 358 रन बनाए जिसमें की 35 का एबरेज और 77 का स्ट्राइक रेट रहा है साथ एप्रिका की टीम की तरफ से मिलेगी मारी जाने के बहुत जब 311 रन बनाए 44 स्काइब रेट 74 का स्ट्राइक रेट अमेलिया कर बॉलिंग भी आपको दे सकते वैसे सुजी वेट भी पार्ट टैम बॉलिंग कर ही लेती है लेकिन हम बात करेंगे बॉलिंग में और दोनों टीमों के तरफ से तो जो टॉप की दो बॉलर है उसमें नादिय देख डिकलारें उसके अलावा. अया ओ हरना खाकअ जोभी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस कारें यह पिछղे 10 मैंच में से 10 विकेट निकाले है जेस्केर psycheले बहुत बढ़िया पर फकौंस जरूर्मिंशर में सिरसे मैचɫ में 12 विकेट लिय उसके अलावा फ्रैन जॉ को वाइस कैप्टेन आप कर सकते हो वाइस कैप्टेन मायरी जाने केप रहेगी लेकिन नादीर्दी कलाट को आप कैप्टेन कर सकते हैं उसके लाबा अमेलिया केर को भी आप कैप्टेन कर सकते हैं यह भी बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली इस मैच के लिए आगे बढ़े जीत लिया उससे पहले भी 2020 में दोनों टीम आपस में भीड़ चुके हैं जहां पर 6 विकेट से साथ हप्रिका ने हराया और तीनों के तीनों मैच की खास बात यह रही है कि बाद में बल्लेबाजी करके ही चेस करके ही साथ हप्रिका ने नीजिलेंड की टीम को हराया है अब ब चेना रोर ने बावन बनाया था उसके अलावा मसावाटा क्लास तीन बिकेट लिया था नादिये दिकलार्क ने दो बिकेट लिये थे बहुत इंपोर्टेंट यह प्लेयर्स इस मैच के लिए बहुत अच्छा फोर्म चल रहा है माधिया यह भी पर्फोर्मेंस करती ही नज को देगी और इसको कैप्टन कर सकते इस मैच में भी बहुत बढ़िया यह होने वाली है उसके अलाबा है नारो की बात करें दो बिकेट लिया और जे स्केर ने दो बिकेट लिये थे यह पहले मैच के टॉप परफॉर्मेंस रही है तो इस पर भी आपको फोकस करना है उसके अ 215 का Average Score 292 का Highest Score और 70 का Lowest Score रहा जबकि New Zealand टीम ने पिछले 10 में से 5 मैच जीतने 200 का Average Score 311 का Highest Score और 127 का Lowest Score New Zealand वॉमेंस की टीम का नजर आता है इस ग्राउंड पर धोनों टीमों ने एक भी मैच नहीं खेले overall यहाँवी International मैच हुआ ही नहीं है तो आगे बढ़ेंगे और इ आप दिखो, TOS team ने 9 wickets से match जीता है, बाद में बल्लेबाजी करके, उसके लावथ, GرB ने पहले बल्लेबाजी करके match जीता है, और एक और match हम यहाँ पर, बाद में बल्लेबाजी करके TOS team ने DLS method से जीता है, अब बात करेंगे, वैसे average score is ground का जो होने वाला है ज्यादा नहीं रहता है, 220 का average score पहली इनिंग का और 190 का second इनिंग का average score is ground पर आपको देखने को मिलेगा, बाकी हम player की बात करेंगे, बिकेट कीपर के तौर पर आपको बरनादीज को टीम में करना है, ये बेहतरीन होने वाली है, वैसे South Africa के बिक हैट choice ही होने वाली है, सोफिय डिवाइन को आप wise captain कर सकते हैं, लेकिन उतना अच्छा performance कर नहीं रही है, पर player के तोर पर आप इन्हें टीम में करना और विकेट लगातार निकाल देंगे, इन्होंने बल्ले से runs भी बनाए हैं, और runs के बादे में बात करेंगे, तो सोफिय दिवाइन ने कुछ बढ़िया पारी खेली स्रिलंका के खिलाप century लगाई थी, उसके लाबा स्रिलंका के खिलाप 38 बनाए, पिछले मैच में जरूर फ्लॉप रही पर हॉम में है, तो इनको wise captain साइद कर सकते हैं, आप देखते हैं, अप लें 11 आने तो आदे साइड करेंगे इसका एक मैच जो खेला था, स्रिलंका खिलाप वहाँ बिकेट आया, पाकी के दो मैचों बिकेट नहीं रहे हैं, मार जाने के अप ये भी बहुत इंपोर्टेंट है, लेकिन दो मैचों में इन्हों ने विकेट लिया नहीं, निजी लेंड के खिलाप पहले मैच में जरूर रहने वाली है, उसके अलाबा बॉलिंग में बात करेंगे, चार बॉलर जो हम रखेंगे, जे स्केर को आप टीम में जरूर कीजेगा, बहुत बढ़िया फॉर्म इनका चल रहा है, उसके अलाबा मासा बाटा क्लास, पिछले मैच में तीन विकेट लिया था, टोटल तीन मे चे बिकेट ले चुकी है, बहुत जबरदास फॉर्म में चल रही है, ये लड़की हमेशा फॉर्म में रहती है, लगबग हर मैच में बिकेट निकालती है, बिकेट टेकर बॉलर है, उसके अलाबा लिया ताहुभू को टीम में करना है, ये भी ताहुभू भी बढ़िया प मत लगाईएगा बाकी प्लेंग 11 आने के बाद टॉस पर जो टॉस जब हो जाएगा उस समय जो पिछ रिपोर्ट आएगी वो पिछ रिपोर्ट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करूगा साथ यूटूब चैनल के नाम पर क्लिक करो उपर बैनर दिखेगा वह से आप जोइन कर सकते हैं साथ ही साथ यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने ग्रूप में दोस्तों के साथ शेर भी किया कीजिए